तो जिसका था आपको इंतजार दोस्तों, वो घड़ी आ चुकी है, यानी कल से शुरू हो रहे हैं सीए एग्जाम्स, यानी कल से CA Final के और परसों से ca inter के। इन एग्जाम्स में now the test is not about your preparation, the test is about your emotions. और कैसे आपने इन एग्जाम्स में अपने इमोशनल इंटेलिजेंस को, अपने स्टेमिना को, अपनी जोश को बर, बर, बरकरार रखना है, इसके लिए मैं आपके साथ पांच टिप्स शेयर करने वाला हूं। मेक श्योर आप वीडियो एंड तक देखें और वीडियो पे अपनी अटेंडेंस जरूर लगा दीजिएगा, अपनी पॉजिटिविटी से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ताकि और भी सीए स्टूडेंट्स तक पहुंच सके। तो सबसे पहली चीज जो आपने ध्यान में रखनी है वो ये है, take it one paper at a time. यानी जो आपका पहला पेपर है CA Final का एफआर और ca inter का अकाउंट्स, ये आपकी पहली आपको चीज दिखनी चाहिए, इस पे आपने फोकस करना है। अभी ये मत सोचो आगे के पेपर्स में क्या होगा, नारे बाबा ना, हमें फोकस किस पे करना है सर? पहले पेपर पे। Take it one step at a time. And even जब आप पेपर देने जाओ तब आपने क्वेश्चंस पे भी ऐसे ही फोकस करना है, सारे क्वेश्चंस पे एक साथ टूट मत पड़ना। Take it one step at a time, एक एक क्वेश्चन को अच्छे से करते जाएंगे, आगे बढ़ते जाएंगे, मजा लेते जाएंगे। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। दूसरी चीज, जब भी आप एग्जाम के लिए निकलोगे उससे पहले ऑब्वियस सी बात है नहा के जाओगे, ठीक है। एंड नहाने के बाद आपने एक चीज और करनी है, आप जिन भी भगवान में मानते हो, जिन भी ईश्वर में मानते हो, उनकी आपने प्रेयर जरूर करनी है। मैं आपको बताऊं, मैं हर बार एग्जाम देने से पहले ना चंदन का टीका लगा के जाता था, ठीक है। मैं प्रेयर करके जाता था, चंदन का टीका लगा के जाता था। एंड ट्रस्ट मी, आप कुछ भी फैक्टर अपने मन में रखो या कुछ रख, ना रखो, फर्क नहीं पड़ता, बट एक ना पॉजिटिविटी आती है and that positivity gives you that aura, और उससे आप सब चीजें अच्छी करने लग जाते हो। तो मेक श्योर आप प्रे कर रहे हो before going for the exam. Next thing, reach the exam hall on time. ऐसा ना हो दो बजे के एग्जाम के लिए आप दो पांच पे पहुंच रहे हो, दो बजे पहुंच रहे हो, वन फिफ्टी पे पहुंच रहे हो, नहीं, आपने अपने एग्जाम हॉल के बाहर आधा घंटा पहले कम से कम होना ही है। तो जो भी आपके घर से एग्जाम हॉल का डिस्टेंस है प्लीज उसको देख लो, उस हिसाब से आप आराम से आधा घंटा पहले पहुंचो, बिकॉज ऐसा ना हो कि आप हफ्ते हफ्ते पहुंचो, वैसे ही आप परेशान हो, ठीक है, और उसमें जो आसान पेपर भी हो उसमें भी सिली मिस्टेक्स हो जाए। तो प्लीज मेक श्योर आप टाइम पे एग्जाम हॉल पहुंच रहे हो, टाइम पे पहुंचोगे, जस्ट वहां पे जाके ना रिलैक्स हो जाओ। वहां जाके आपने बस रिलैक्स होना है, काम डाउन होना है, देखो आसपास क्या माहौल है, आसपास कैसे छोटे छोटे प्यारे प्यारे आपके जैसे बच्चे बैठे हुए हैं, ठीक है। एक इन्विजिलेटर आई है जो हम सबको नजर रखेगी, हो सके तो दो तीन बातें भी कर लेना, आप भी इन्विजिलेटर के साथ थोड़े कंफर्टेबल हो जाना, ठीक है सर। अब बात आती है सर एग्जाम को लिखने की। अब पेपर कैसा आएगा, ईजी आएगा सर या टफ आएगा? तो हमको तो टेंशन उसकी है। देखो अगर पेपर ईजी आता है तो ऐसा भी नहीं कि आप वहां पे फैल जाओ, नहीं, इजी पेपर भी आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आप ये मान के चलो ये जो इजी पेपर है ना, इसमें तो रिस्पॉन्सिबिलिटी बल्कि डबल हो जाती है, यानी आपको कम से कम इसमें 60-70 प्लस तो स्कोर करने पड़ेंगे, क्योंकि यही आपके ग्रुप का एग्रीगेट बनाएगा। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। तो again in the easy paper go one step at a time. Target तो यही रखना है, पहले 40 मार्क्स कवर करेंगे, फिर 60 कवर करेंगे, फिर फ्रंट फुट पे खेलेंगे। सर टफ पेपर का क्या करें? यार देखो पेपर कभी भी टफ आ जाए, 125 मार्क्स का जो पेपर होता है ना, उसमें से 60 मार्क्स देखा हुआ आता ही है। हम क्या करते हैं ना, वो जो बाकी 50-60 नंबर का अनदेखा पोर्शन है ना, उसको देख के डर जाते हैं, उस मामले में पेपर खराब होता है। तो जब भी पेपर टफ आए, अपने आप से बस एक ही बात कहनी है जो मैं कहता था, मुझे तो पता था, मुझे तो पता था तुमने आना है, अब तुम आओगे तो 80% बच्चों को साइड कर जाओगे, पर मैं उन 20% में से बनूंगा जो अपना कामनेस मेंटेन करेगा, जो अपना बेस्ट देगा, मुझे पता है अभी भी इसमें 50 से 60 नंबर की चीजें ऐसी है जो मुझे आती हैं, जिन पे मैं इजीली नंबर स्कोर कर सकता हूं। So just maintain that positivity, just maintain that calmness and you will rock it. क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। अब अगली चीज आपने क्या करनी है, make sure you understand this thing कि आपने एग्जाम्स को ना ज्यादा सीरियसली नहीं लेना। सर क्या बात कर रहे हो, एग्जाम्स को सीरियसली नहीं लेना? हाँ, एग्जाम्स को सीरियसली लेने की जरूरत नहीं है। बट सर हम तो इतने टाइम से प्रिपेयर कर रहे हैं, आप कह रहे हो एग्जाम्स को सीरियसली मत लो। यार यही तो मेरा पॉइंट है, जब आप इतने टाइम से प्रिपेयर कर रहे हो तो क्यों सीरियसली ले रहे हो, क्यों टेंशन ले रहे हो? टेस्ट ही तो है सर, टेस्ट ही तो है। हाँ टेस्ट ही है। आईसीएआई का काम है, उसको आपने डेढ़ हजार दो हजार रुपए दिए हैं कि वो आपका टेस्ट ले। आप ऑलरेडी चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, ठीक है, आप ऑलरेडी ca inter अपने मन में क्लियर कर चुके हो, इंटर वालों की बात कर रहा हूं, ठीक है। Now it is the duty of ICAI, उसको टेंशन लेनी चाहिए ना कि वो सही बंदों को चार्टर्ड अकाउंटेंट बनाए, वो सही बंदों को CA Final में भेजे। आप टेंशन क्यों ले रहे हो? आप तो जाओ भाई साहब राजा की तरह, आप बोलो मेरी प्रिपरेशन हो चुकी है, ले लो टेस्ट। ये एटीट्यूड रखना है आपने अपने अंदर। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है? आ रही है sir. Make sure you are having that positivity, you are having that attitude. It is all the game of the emotion, not the preparation right now. अब जो प्रिपरेशन है भाई साहब, सीए के पेपर इतने टफ नहीं कि 40-50 मुश्किल हुए, ठीक है। Now the game is about the emotions. जितना हो सके अपने आप को Positive रखो। मैं आपको बस इतनी सी बात रिक्वेस्ट करूंगा एंड I am sure जो आपने अब तक प्रिपरेशन करी है उसमें आप धूम मचा दोगे, ठीक है। You can literally rock in the coming exams. Just make sure you give your best. As I told you, it is just a game of one step at a time. एक एक स्टेप लेते जाना है, एक एक पेपर अच्छे से करते जाना है और आगे बढ़ते जाना है। पहला पेपर है, गिव योर बेस्ट। पहला पेपर अच्छा जाता है तो उसके बाद ना ऑटोमेटिकली सारे पेपर बढ़िया चले जाते हैं। तो just make sure you are giving your best, you are not getting stressed. सब बढ़िया होगा, सब चंगा होगा। एंड यस, चेहरे पे स्माइल बना के रखना। इस बार मैं बस कुछ और कहूंगा, सर क्या खुशी से पेपर लिखेंगे तभी एग्जाम में पास करेंगे। फिर से बोलो, खुशी से पेपर लिखेंगे तभी एग्जाम पास करेंगे। तो मैंने कहा इस बार एग्जाम में धूम मचाने के लिए just stay positive, just stay amazing and I am sure you will do well. Wishing you the best, धूम मचा दो एंड यस, जनवरी में फिर पार्टी करेंगे। चलो लगे रहो।